दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आपको बता दें कि बिहार में 100 सालों का रिकॉर्ड टूट चुका है। जी हाँ किसान भाइयों, आपको बता दें कि लू का प्रकोप और भीषण गर्मी का प्रकोप बिहार के कई जिलों में जारी है। भीषण गर्मी की वजह से लोगों का जीना बेहाल हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि आने वाली चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भी गतिविधियाँ काफ़ी खराब रहने वाली हैं और बारिश की गतिविधियाँ कब शुरू होगी, बिहार में आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान मौसम कैसा रहेगा, उसके बारे में आपको सही रिपोर्ट बताएंगे। आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान बिहार के किन जिलों में बारिश होगी, कहां पर तेज धूल भरी हवाएं चलने की संभावना है, उसके बारे में भी आपको अपडेट करेंगे। तो आपसे निवेदन है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हमारे चैनल पर तीन हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर यानी कि किसान भाइयों की फैमिली जुड़ चुकी है। जल्दी हम पाँच हज़ार सब्सक्राइबर पूरे करेंगे। आपसे निवेदन है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिलहाल दोस्तों बिहार के अधिकतर जिलों का मौसम शुष्क है, लेकिन बादलों की आवाजाही भी कुछ स्थानों पर देखी जा सकती है। बिहार और झारखंड के जो बीच वाले क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी बादलों की आवाजाही है। बिहार के दक्षिणी पूर्वी और कुछ तराई वाले क्षेत्र जो नेपाल से सटे इलाके हैं, यहाँ पर भी बादलों की आवाजाही है। आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान बादलों की आवाजाही अब बिहार के कई जगहों पर बढ़ेगी, लेकिन जो चौबीस घंटों की गतिविधियां हैं वो ऐसी ही बनी रहेगी। आने वाले चौबीस घंटों के दौरान कोई विशेष बारिश की उम्मीद बिहार के क्षेत्रों पर नहीं है। बिहार के अधिकतर जगहों पर मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन 17 अप्रैल के बाद यानी कि हम कह सकते हैं कि 17 अप्रैल की दोपहर बाद बिहार की कई जगहों पर मौसम बदल जाएगा और पूर्वी बिहार के जो क्षेत्र हैं, साथ में किशनगंज, अररिया, सुपौल, मधुबनी, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, कोसी, खगड़िया, भागलपुर के क्षेत्रों में 17 अप्रैल की दोपहर बाद फिर से बादलों की आवाजाही के साथ मेघगर्जना की गतिविधि शुरू होगी। 16 अप्रैल को ऐसी गतिविधियां नहीं देखने को मिलेगी। अगर कुछ विशेष मौसमी बदलाव होता है तो उसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। 18 अप्रैल को पूर्वी बिहार और मध्य बिहार तक बादलों की आवाजाही के साथ मेघगर्जना की गतिविधियां और कुछ स्थानों पर बारिश की गतिविधियां संभव हो सकती हैं। तो लगातार अपडेट आपको मिलती रहेगी। आप मौसम अपडेट बिहार को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर भी जरूर करें। हम लगातार प्रयास कर रहे हैं कि किसानों को अच्छी जानकारी मिले और समय पर सटीक जानकारी मिले। दोस्तों मिलेंगे एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। Thank you.